sawan 2023 भोलेनाथ का प्रिय महीना, बहुत पवित्र महीना। चारों तरफ हर हर महादेव के नारे, जयकार उनकी और भोलेनाथ की पूजा आराधना, शिव मंदिरों में शिव भक्तों का सैलाब, लगातार मंदिरों में उनका आना जाना, उनके जयकारे, उनकी पूजा आराधना। ऐसे में पूरी प्रकृति शिवमय हो जाती है। और क्योंकि भोलेनाथ आपके घरों में इन दिनों में वास करते हैं, इस बार सावन का महीने एक नहीं दो पड़ रहे हैं। अधिक मास होने के कारण सावन का महीना दो होंगे और जिसमें आप अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए अगर शंकर भगवान को एक लोटा जल भी अर्पित करते हैं तो वो इतने में ही बहुत प्रसन्न हो जाते हैं। प्रकृति भी सावन के महीने में पूरी हरी भरी होकर भोलेनाथ की कृपा पाने के लिए आपको सहयोग करती है। अब ऐसे में आज आपको जो बता रही हूँ कि सावन का महीना शुरू हो रहा है, उसमें आप किस प्रकार से एक छोटा सा उपाय करके भी अपनी मनोकामना पूर्ण कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले नमस्कार, आप सबका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ वीना शर्मा। आप सबको सबसे पहले सावन के महीने की बहुत बहुत शुभकामनाएं देना चाहती हूं और कामना करती हूं कि भोलेनाथ मेरे जो छोटे छोटे उपाय मैं आपको बताऊंगी उनसे आपकी शीघ्र मनोकामना पूर्ण हो। विशेष तौर से जैसा कि आप मेरे चैनल पर हमेशा देखते हैं, मैं बच्चों के विवाह में देरी होने का समाधान क्या हो सकता है इससे रिलेटेड ही उपाय बताती हूँ। तो आपके सबकी मनोकामना शीघ्र पूर्ण हो, हमारे बच्चों के तुरंत विवाह योग बने, क्योंकि भोलेनाथ माँ पार्वती तुरंत कृपा करते हैं तो बच्चों के तुरंत विवाह तय हो जाते हैं। अब आज बात करते हैं कि एक छोटा सा उपाय माँ क्या करे शिव मंदिर की चौखट पर कि तुरंत बच्चों के विवाह योग बन जाएं और इसी सावन के महीने में ही बच्चों के विवाह तय हो जाएं, ताकि चतुर्मास निकलते ही बच्चों के तुरंत फटाफट शादियां हो जाएं। करना क्या होगा आपको, आ, कल जैसे सावन का महीना शुरू हो रहा है मंगलवार के दिन, हालांकि सोमवार आगे आएगा, लेकिन कल के दिन शुरू हो रहा है तो कल पहले दिन ही आपको एक काम करके आना है भोलेनाथ के मंदिर में। क्या करिए, बच्चे भी कर सकते हैं वैसे, मैं कोई ज़रूरी नहीं है कि माँ के लिए मैंने कहा है तो माँ ही करे, बच्चे खुद भी कर सकते हैं। बच्चों का करना तो और भी ज़्यादा शुभ फलदायी होगा अगर वो अपने लिए करते हैं तो। बेटा या बेटी ज़रूर करें। करना क्या होगा कि सुबह में नहा धो के नौ बजे से पहले आप क्या करिएगा कि एक लोटा जल लीजिएगा। एक लोटा जल में थोड़ा सा आप दूध डाल लें तो बहुत अच्छी बात है, और उसमें दूध डाल लीजिए, क्योंकि रोज़ाना अगर आप भोलेनाथ को खाली जल भी, प्लेन वाटर भी अर्पित करते हैं, अभिषेक करते हैं, तो वो भी बहुत फलदायी है। और अगर दूध डालते हैं तो आपका चंद्रमा मजबूत होता है, आपका मन खुश होता है। मन खुश होने का मतलब आपके विवाह की तैयारी हो जाना, क्योंकि हमारे बच्चों की तो यही मनोकामना है ना, माता पिता की भी यही कामना है कि बच्चों के तुरंत विवाह योग बन जाएं। तो इसके लिए थोड़ा सा दूध ज़रूर डाल लीजिएगा बच्चों के मन खुश रहेगा, मन संतुष्ट रहेगा, मन की हर इच्छा पूरी होगी उनकी। अगर आप थोड़ा सा दूध डाल के पूरे सावन के दोनों महीने में अगर भोलेनाथ को जल अर्पित करते हैं तो। और इसके साथ ही अगर थोड़ा सा आप शक्कर डाल लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अन्यथा अलग से भी चार दाने शक्कर के भोलेनाथ को अर्पित करके ऊपर से ये दूध वाला जल अर्पित कर सकते हैं। और इसके साथ लीजिएगा एक दीपक, आटे का लीजिएगा दीपक, मनोकामना पूर्ति का दीपक पहले दिन ही आपको लेके जाना है भोलेनाथ के मंदिर में। आटे का दीपक, वो भी दो मुखी होना चाहिए, दो मुखी आटे का दीपक होना चाहिए आपके पास। शुद्ध देसी घी उसमें डाल के लंबी बत्ती, एक तरफ उधर मुंह होना चाहिए उसका, एक तरफ इधर मुंह होना चाहिए, ऐसा दीपक होना चाहिए आपके पास। वो दीपक ले लीजिएगा। इसके साथ ही लीजिएगा दो लौंग, लौंग दो लेने हैं, कल मंगलवार का दिन है, शुरुआत मंगलवार से हो रही है। दो लौंग ले लीजिएगा और लीजिएगा गुड़ के छोटे छोटे टुकड़े, छोटी छोटी कंकरी बना लीजिएगा। बच्चे के उम्र जितनी कंकरी बना लीजिएगा, छोटी छोटी टॉफ़ी नहीं होती है, गोली होती है छोटी सी, उतनी छोटी छोटी गोलियां टाइप आप छोटे छोटे टुकड़े बना लीजिएगा गुड़ के, उतने टुकड़े जितने बच्चे के विवाह की उम्र हो गई है, यानी कि अगर 25 साल का हो गया तो 25, 26 में चल रहा हो तो 26 बना लीजिएगा, और अगर बच्चा 30 का हो गया हो तो 30 छोटे छोटे टुकड़े बना लीजिएगा। बच्चे की कितनी भी बड़ी से बड़ी उम्र हो गई हो, यानी कि मैं तो कहती हूँ 40 प्लस भी हो गई हो, तो भी आप इस उपाय को ज़रूर करिएगा। उतने ही टुकड़े गुड़ के ले लीजिएगा और ले जाकर भोलेनाथ के मंदिर जाइएगा। सबसे पहले गणपति बप्पा को पूजा करिएगा। आप पूजा की सामग्री सारी साथ में लेके जाएं, जो जो भी वहाँ अर्पित करना है। मैं सामग्री के डिटेल में नहीं जा रही हूँ, आपको लेके जाना है। हाँ, वहाँ पर जाके सबसे पहले गणपति भगवान की पूजा करिएगा। गणपति भगवान के बाद माँ पार्वती की पूजा करिएगा। माँ पार्वती की पूजा के बाद कार्तिकेय भगवान की पूजा करिएगा। कार्तिकेय भगवान की पूजा के बाद नंदी भगवान की पूजा करिएगा। नंदी देव की पूजा के बाद भोलेनाथ की पूजा शुरू कीजिएगा। भोलेनाथ की पूजा में आप सबसे पहले जलाभिषेक करिएगा, फिर जो आपके पास दूध वाला जल है वो अभिषेक करिएगा। उसके बाद से आपके पास बेलपत्र होंगे या वहाँ पर भी बेलपत्र होते हैं वहाँ पर चढ़ाए हुए भोलेनाथ के, वहाँ वहाँ से उठा के आप बेलपत्र धोकर भी अर्पित कर सकते हैं। अब आपके पास जो दीपक है शुद्ध देसी घी वाला, दो बत्ती वाला, इसको अर्पित करी करिएगा भोलेनाथ को जलाकर। जलाने के बाद उनके सामने बैठ के मनोकामना पूर्ति की प्रार्थना करिएगा। मनोकामना पूर्ति की प्रार्थना आप मंत्रों को जाप से के द्वारा भी कर सकते हैं और शिव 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 का जाप करते हुए सीधा ऐसे भी कर सकते हैं। भगवान के आगे मनोकामना पूर्ति की प्रार्थना करते हुए अब जब वापस आने लगे आप, इस दीपक को वहाँ से उठा लीजिएगा। उठाने के बाद आप जैसे ही बाहर की तरफ आएँ, आप देख लीजिएगा आपके लेफ़्ट साइड कौन सा है, बायां साइड कौन सा है। उस बाएं साइड में आप इस दीपक को रख दीजिएगा, चौखट पर रख दीजिएगा इस दीपक को। चौखट पर रखने के बाद वहाँ पर इसमें अब डालिएगा दो लौंग। दो लौंग डालने के बाद और जो गुड़ के टुकड़े आप छोटे छोटे लाए हैं वो पास में अर्पित कर दीजिएगा। जितने भी बच्चे के विवाह की गिनती के जितने आप लेके आए हैं उतने वो पास में अर्पित कर दें। अर्पित करने के बाद यहाँ आप बैठकर मनोकामना पूर्ति की प्रार्थना करें भोलेनाथ के आगे। और भोलेनाथ के आगे प्रार्थना करने के बाद वो जो चौखट है वहाँ से अगर बेटा बेटी हैं तो तो उनको चौखट को हाथ लगा के अपने माथे पर त्रिपुंड बना लेना है। खाली चौखट तो साफ़ होती है, वहाँ कुछ नहीं लगा होता, लेकिन आपको सारी उंगलियाँ, सारा हाथ पूरा रख के अपने माथे पर जैसे सारी उंगलियाँ फिरा लेना है लंबाई तौर पर, यानी कि पूरा त्रिपुंड जैसे लगाते हैं उस तरह से। और अगर माता पिता हो तो वो एक बार चाहे अपने माथे पर लगा लें, इससे भाग्य की जो लकीरें होती हैं वो बदलती हैं और दुर्भाग्य सौभाग्य में बदलता है। अब इसके बाद से वो दीपक वहाँ जो दो मुखी है वो दीपक प्रज्वलित रहेगा, एक उसकी बत्ती आपकी तरफ जलती रहेगी और एक भोलेनाथ के अंदर की तरफ उसका प्रकाश जाएगा। इसके बाद से वहाँ से वो जो गुड़ है सारा वो उठा लीजिएगा, जितना भी बच्चे के विवाह की गिनती जितना गुड़ रखा है आपने उसे उठा के ले आइएगा साथ में लाके। गाय का बछड़ा जो होता है या बैल होता है उसको रोटी में रख के खिला दीजिएगा। बच्चों की मनोकामना पूर्ति का ये गुड़ जो है भगवान भोलेनाथ का जो बैल होता है, बछड़ा या बैल, उसको खिला दीजिएगा। ना मिले गाय बछड़ा कोई बैल तो गोवंश को यानी कि गाय को भी खिला सकते हैं। इसको करके देखिए, आपकी तुरंत मनोकामना पूर्ण होगी। बच्चों के आपको कुछ ही दिनों में इसके रिजल्ट दिखना शुरू हो जाएंगे, तुरंत फल मिलेंगे आपको। मनोकामना पूर्ण होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव जरूर।